Good morning everyone, I am Dr Manish Jaiswal और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं छत्तीसगढ़ काउंसलिंग के बारे में। तो जो भी स्टूडेंट जिन्होंने नीट 2021 का एग्ज़ाम दिया था और जो 2021 नीट के काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने वाले हैं, उनको ये वीडियो ज़रूर देखना चाहिए। हम लोग डिस्कस करेंगे कि जो नोटिफिकेशन आज सी जी डी एम ई के साइट पर आया हुआ है आज, that means कि अभी थोड़ी देर पहले हम लोग लाइव स्ट्रीमिंग में थे, लाइव स्ट्रीम कर रहे थे, जिसमें हम लोग ऑल इंडिया काउंसलिंग के बारे में बात कर रहे थे, साथ ही साथ छत्तीसगढ़ स्टेट की काउंसलिंग के बारे में भी थोड़ा बात करना था। तो उसी समय ये नोटिफिकेशन आया हुआ है, 19 तारीख का ये नोटिफिकेशन है और अभी <clears throat> बीस बारह बज के पंद्रह मिनट हुए हैं रात के और 20 तारीख लग चुका है। तो काउंसलिंग जो है आपकी छत्तीसगढ़ की आज से ही स्टार्ट होने वाली है, मैं ये कहना चाहता हूँ बीस तारीख से स्टार्ट होने वाली है। तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो अभी तक आपने देख लिया होगा, that is की है ना, सबसे पहले अनरिजर्व और ओबीसी के लिए जो फीस है काउंसलिंग की वन थाउजेंड लगेगी, रजिस्ट्रेशन की फ़ीस है। और इसके अलावा जो अदर कैटेगरी है एस टी एस सी, इनके लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ लगेगी, ई डब्ल्यू एस के लिए भी वन थाउजेंड लगेगी। मैं इन चीज़ों को जल्दी जल्दी आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि लाइव स्ट्रीमिंग के टाइम पे मैंने ये एक्सप्लेन किया हुआ था। इसके अलावा क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसके बारे में आपको जानना चाहिए, तो वो सभी स्टूडेंट जो एम बी बी एस या बी डी एस करना चाहते हैं, छत्तीसगढ़ स्टेट के जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज हैं उनके 85% सीटें जो स्टेट कोटा के थ्रू भरी जाती हैं उसके लिए अगर आप एलिजिबल हैं, या फिर छत्तीसगढ़ में जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज हैं एम बी बी एस के लिए उसके मैनेजमेंट सीट या फिर गवर्नमेंट सीट उसके लिए, अदरवाइज़ एन आर आई सीट का भी यहीं से काउंसलिंग होना है, सी जी डी एम ई से ही होना है। तो जो अदर स्टेट के नॉन डोमिसाइल स्टूडेंट हैं जो छत्तीसगढ़ स्टेट में प्राइवेट मेडिकल कॉलेज से एम बी बी एस करना चाहते हैं उनको भी रजिस्ट्रेशन कराना होगा। कैसे क्या, वो चीज़ हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। या इसके अलावा यदि आप बी डी एस करना चाहते हैं रायपुर गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज से, जो कि छत्तीसगढ़ का एकमात्र सरकारी डेंटल कॉलेज है, या फिर इसके अलावा जो यहाँ पे जो प्राइवेट डेंटल कॉलेजेस हैं उससे पढ़ाई करना चाहते हैं, तो आपको सी जी डी एम ई के काउंसलिंग में ही पार्टिसिपेट करना होगा। एक तरीका ऑल इंडिया काउंसलिंग भी होता है, वहाँ से भी पार्टिसिपेट करके कुछ कॉलेजेस में आप एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन पर्टिकुलरली आप इस बात को ध्यान दीजिएगा कि छत्तीसगढ़ में जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज हैं वहाँ पे एडमिशन लेने के लिए आपको ऑल इंडिया के काउंसलिंग से अलॉटमेंट नहीं मिलेगा। That means कि जो नॉन डोमिसाइल कैंडिडेट हैं उनको भी सी जी डी एम ई के काउंसलिंग के माध्यम से ही एडमिशन मिलने वाला है। तो चलिए, ऑनलाइन जो आवेदन प्रारंभ तिथि है आज 20 जनवरी सुबह 11 बजे से स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि कम समय है इसलिए हम इस वीडियो को रात को सवा बारह बजे बना रहे हैं। एनीवे, और ऑनलाइन आवेदन अंतिम तिथि 28 जनवरी है रात को 12 बजे तक, तकरीबन ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक, ठीक है। केवल एम बी बी एस के प्रथम आवंटन के पश्चात पूर्व से आवेदित अभ्यर्थी पंजीयन शुल्क जमा कर एवं पुनः संस्था चयन हेतु अवसर प्रदान किया जाएगा।
पूर्व संस्था चयन शून्य हो जाएगा, किंतु type of college seat government private NRI अथवा अन्य कोई भी परिवर्तन नहीं कर सकेंगे। देखिए, एक तो जिस तरीके से हिंदी में इन्होंने लिखा हुआ होता है तो कई बार चीज़ें समझ में नहीं आती हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट ये है कि रजिस्ट्रेशन सिर्फ फर्स्ट राउंड में ही होगा, इसके बाद सेकेंड राउंड, मॉपअप राउंड या स्टे वैकेंसी में कोई नया रजिस्ट्रेशन नहीं होगा, कोई न्यू रजिस्ट्रेशन नहीं होने वाला है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। इसलिए मैंने कहा कि अगर आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं छत्तीसगढ़ के, तो <clears throat> आपको पहली बार में ही रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, नया ऑनलाइन आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। और यहाँ पे जो आप लोगों को बोला जाता है पंजीयन शुल्क के बारे में, ठीक है, जो रजिस्ट्रेशन <clears throat> जो चार्ज है, ये जो काउंसलिंग फ़ीस है ये रिफंडेबल नहीं होती, जो मैंने आपको पहले बताया, बट फर्स्ट काउंसलिंग में ये <clears throat> पंजीयन शुल्क नहीं लगता है। That means कि ये जो रजिस्ट्रेशन चार्ज है या सिक्योरिटी मनी आप इसको कह सकते हैं, फर्स्ट काउंसलिंग में ये नहीं लगता है। सेकेंड काउंसलिंग से ये लगना अभी तक तो यही होता आया है। अब इस साल अगर कुछ चेंजेस होता है तो हम आपको डेफिनेटली अपडेट करेंगे। सेकेंड काउंसलिंग में या अपग्रेडेड राउंड जिसको कहा जाता है, उसमें आपको ये रजिस्ट्रेशन चार्ज या फिर सिक्योरिटी मनी देनी होती है। और अगर नियमानुसार आपने काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं किया या गलत तरीके से काउंसलिंग से एग्जिट किया तो ये जो सिक्योरिटी मनी है ये फॉरफिट कर ली जाती है, राजसात हो जाती है। That means कि वो आपको वापस नहीं होगी, नॉन रिफंडेबल हो जाएगी। कितना है अमाउंट ये आप जानते हैं, पिछले साल जैसा ही है। अनरिजर्व कैटेगरी के लिए अगर सिर्फ आप गवर्नमेंट कॉलेज के लिए कर रहे हैं तो सिर्फ टेन थाउजेंड आपको लगना है, और अगर आप प्राइवेट कॉलेज कर रहे हैं, चाहे वो है ना एमबीबीएस हो या बीडीएस हो, तो आपको सिक्योरिटी मनी वन लाख रुपए देना पड़ेगा अनरिजर्व के लिए। इसके अलावा एससी, एसटी और ओबीसी के लिए गवर्नमेंट कॉलेज के लिए फाइव थाउजेंड है और प्राइवेट कॉलेज के लिए ये एक लाख रुपए की सिक्योरिटी मनी है, ठीक है। ऐसा सेकेंड काउंसलिंग में दो लाख देना है, तीन लाख देना है, ऐसा कुछ भी नहीं करना है। एक चीज़ मैं आपको फिर से सजेस्ट करूँगा कि यहाँ पे छत्तीसगढ़ में एमबीबीएस और बीडीएस की गवर्नमेंट और प्राइवेट की जितनी भी सीटें होती हैं या एनआरआई की जो सीटें होती हैं, ये सीजीडीएमई के माध्यम से ही अलॉट होती हैं। तो कोई भी थर्ड पर्सन अगर आपको फॉल्स प्रॉमिस करता है कि वो गलत तरीके से या किसी अन्य माध्यम से सीटों का अलॉटमेंट करा देगा, तो उसकी बातों में बिल्कुल नहीं आइएगा। दूसरी चीज़ मैं आपको ये भी सजेस्ट करता हूँ कि आप अपना काउंसलिंग खुद से करिए, कोई भी किसी से पेड काउंसलिंग लेने की ज़रूरत नहीं है। और फिर भी हम पूरी तरह से कोशिश करते हैं कि आपको यूट्यूब के माध्यम से यहाँ पे हेल्प कर सकें। पूरी तरह से प्रयास किया जाता है कि आपके सारे सवालों के या मैक्सिमम क्वेश्चन के आंसर किए जाएं, या फिर हम ऐसे आपके सामने वीडियो प्रेजेंट करें जिसमें से ज़्यादातर लोगों के क्वेश्चन सॉल्व हो जाए। बावजूद तो आगे देख लेते हैं, ऑनलाइन आवेदन <clears throat> काउंसलिंग की प्रक्रिया चिप्स करा रहा है छत्तीसगढ़ इन्फोटेक प्रमोशन सोसाइटी, यहाँ से हो रहा है। तो अब कोई भी दिक्कत होती है तो इसके लिए आपको सीजीडीएमई में कांटेक्ट करने की जगह पे यहाँ इस दिए गए नंबर पे कांटेक्ट करना है, that is seven eight nine eight zero four one nine eight two, या फिर इनका जो ईमेल दिया हुआ है यहाँ पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ईजी है ये, ठीक है। ऑनलाइन पंजीयन करने से पूर्व छत्तीसगढ़, ये आपको एक नियमावली है, प्रवेश नियम जिसको बोलते हैं 2018, ये आपको CGDME के वेबसाइट पे ही मिल जाएगा। पिछले साल के नोटिफिकेशन पे जाइएगा, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। वहाँ से आप इसका अध्ययन कर लीजिए कि किस प्रकार से आरक्षण है, काउंसलिंग की प्रक्रिया क्या है, बॉन्ड इत्यादि क्या है। तो ये स्टडी करने के बाद ही आप लोग रजिस्ट्रेशन कराइए। ऑनलाइन आवेदन के साथ ही संस्था का चयन भी करें, क्योंकि संस्था का चयन है तो अतिरिक्त समय आपको नहीं दिया जाएगा। तो जब आप रजिस्ट्रेशन करा रहे हैं उस समय ही आपको चॉइस फिलिंग भी करना है और चॉइस लॉक भी करना है। अब इन सब चीज़ों के दौरान अगर आप मान लीजिए आपने चॉइस फिलिंग कर लिया, लॉक कर दिया, सबमिट भी कर दिया, और अगर आपको लगता है कि आपसे कोई गलती हो गई है, आपने आप चॉइस को रीअरेंज करना चाहते हैं, पुनः व्यवस्थित करना चाहते हैं, तो आप एडिट करने के लिए वन थाउजेंड रुपीज़ पे करके आप उसको एक निश्चित समय तक एडिट कर सकते हैं। हमारे चैनल पे विजिट करें या ना करें, लेकिन CGDME की वेबसाइट पे आपको कम से कम दिन में तीन बार एक फिक्स टाइमिंग बना लीजिए और दिन में कम से कम तीन बार आप विजिट करते रहिए, क्योंकि जो भी इंफॉर्मेशन है, नोटिफिकेशन है, आपको C G D M E dot co dot in की वेबसाइट पर मिलने वाला है। एक नियम इसमें यह भी है कि काउंसलिंग स्टार्ट हो जाने के बाद बनवाए गए डॉक्यूमेंट्स मान्य नहीं होते। ऑनलाइन आवेदन में कोई भी त्रुटि हो गया है, जैसे कि इनकम्प्लीट है आपके एप्लीकेशन फॉर्म, या फिर रजिस्ट्रेशन जो आप फीस पे करना चाहते हैं तो बैंक के साइड से कोई इशू है, आपका पैसा डिडक्ट हो गया है लेकिन यहाँ पे आगे प्रोसेस नहीं हो रहा है, तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी खुद की है। इसलिए कोशिश करिए कि समय से पहले जो लास्ट डेट है ऑनलाइन आवेदन की, उससे पहले ही आपका प्रोसेस सारा कुछ कंप्लीट हो जाना चाहिए। जिस भी अकाउंट से पैसा डिडक्ट हुआ है वो रिफंड उसी अकाउंट में होगा, किसी अन्य अकाउंट में नहीं होगा। तो यदि आप किसी चॉइस सेंटर के थ्रू या किसी साइबर कैफ़े से अगर आप करवा रहे हैं तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि जब रिफंड आएगा तो उसी अकाउंट में आएगा जहां से पैसा डिडक्ट हुआ है। फर्स्ट काउंसलिंग में जो भी अलॉटेड कैंडिडेट्स हैं उनको स्क्रूटनी कराना एवं कंपलसरी है, तथा जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में जिनको अलॉटमेंट मिला है उनको एडमिशन लेना भी कंपलसरी है, अदरवाइज़ उनकी एलिजिबिलिटी जो है या पात्रता जो है वो समाप्त हो जाएगी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए, इस वीडियो को बनाने से पहले हमने ये डिसाइड नहीं किया था कि ये वीडियो कितना लंबा होने वाला है या छोटा होने वाला है। कोशिश करेंगे कि मैक्सिमम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आपके लिए कवर करें। आप आराम से इसको समझिए, उसके बाद ही रजिस्ट्रेशन कराइए ताकि कल के दिन आपको कोई दिक्कत ना हो। एक बार जब आप अपना ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर जो कि वेरीफाइड है डाल देते हैं, उसको आप दोबारा एडिट नहीं कर सकते। आवेदन शुल्क का भुगतान अंतिम तिथि से कम से कम 36 घंटे पूर्व कर दें, क्योंकि बैंक गेटवे इत्यादि संबंधी जटिलताओं से कई बार ऑनलाइन किए गए भुगतान का क्लियरेंस 24 घंटे ले लेता है। अन्यथा समय सीमा में आवेदन करने हेतु दो बार ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा करना पड़ता है। यद्यपि अतिरिक्त जो पंजीयन शुल्क यदि उपरोक्त उल्लेखित जटिलताओं के कारण जमा हो जाता है तो वह राशि वापसी योग्य है।
मतलब ये है कि आपने पेमेंट किया, पेमेंट डिडक्ट हो गया, लेकिन वो आगे प्रोसेस नहीं हो रहा है, तो फिर आपने दोबारा पेमेंट किया और वो डिडक्ट हुआ और प्रोसेस हो गया, या तीसरी बार पेमेंट किया, तो जितनी बार भी आपने एक्स्ट्रा पेमेंट किया हुआ है उसकी रिसिप्ट अगर आपके पास होगी प्रॉपर तरीके से तो आप वो रिफंडेबल होता है, उसी अकाउंट में वो रिफंड हो जाएगा जिस अकाउंट से वो पेमेंट किया गया है।